तो अब क्वेश्चंस की बात करते हैं आपका। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है क्यूए को लेकर। इसमें क्या गिवन है, इमरान के पास ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ हैं, ठीक है। वो मार्केट जाता है, उसके बाद वो टू शर्ट्स खरीदता है, कितना आपका थ्री फिफ्टी रुपीज़ में, ठीक है। तो यहाँ पर हमें उसके पास टोटल कितने ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ थे, उसमें से उसने खर्च कर दिए, कुछ स्पेंड कर दिए रुपीज़ शॉपिंग में। तो उसने सबसे पहले क्या किया, थ्री फिफ्टी रुपीज़ के रेस्पेक्ट में टू शर्ट आपका उसने खरीदी। उसके बाद में उसने एक बुक खरीदी जिसका रेट क्या था, one hundred ten rupees. One hundred ten rupees की उसने क्या खरीदी, बुक। उसके बाद जो सेवेंटी फाइव रुपीज़ ने उसने क्या खरीदे, फ्रूट्स। तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ में उसने और फ्रूट्स खरीदे। तो हमें ये बताना था कि उसके पास कितना अमाउंट लेफ्ट है, ठीक है, लेफ्ट अमाउंट, ठीक है। तो ट्वेल्व हंड्रेड में से माइनस कर देंगे, आ, ये कितना हो गया आपका सेवन हंड्रेड और ये eight hundred ten, eight hundred eighty five minus करने पर आपको क्या मिलेगा, थ्री वन फाइव। तो फर्स्ट वाले क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, ए ऑप्शन थ्री वन फाइव। ये समझ में आ रहा है सभी के, ठीक है। तो आसान सा क्वेश्चन है, इस तरह का क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं CUET के अंदर। आगे इसके सेकंड वाले क्वेश्चन के तरफ चलते हैं। इसमें क्या गिवन है कि today the age of father is thrice the age of his son. तो यहाँ पर फादर की जो एज है वो सन की एज की क्या है, थ्री टाइम्स है, ठीक है। तो uh, अगर हम फादर की एज मानते हैं कि वो एफ है, तो ये थ्री टाइम्स है आपका किसकी, सन की एज के, ठीक है। ये बात हो रही है कब की, प्रेजेंट की। आफ्टर फाइव ईयर बोला गया है, फाइव ईयर आफ्टर, आफ्टर पांच साल के बाद जो फादर की एज है वो कितनी हो जाती है आपका, यहाँ पर एफ प्लस फाइव हो जाएगी, ठीक है। फादर की एज कितनी हो जाएगी, एफ प्लस फाइव। जब भी आफ्टर की बात की जाएगा तो प्लस का साइन यूज होगा और बिफोर की बात की जाएगी तो माइनस का साइन। तो after five year the age of father will be two point five times the age of his son, और सन की एज कितनी हो जाएगी after five year, S plus five. तो फादर की एज सन की एज की कितनी हो जाएगी आपका टू पॉइंट फाइव टाइम्स, ठीक है। अब इसमें ये वाली वैल्यू उठा के रख दो तो यहाँ पर आपको किसकी वैल्यू पता लग जाएगी, सन की एज की। तो यहाँ पर एफ की जगह थ्री, थ्री एस रख देंगे, three S plus five equal to two point five S plus का ये कितना आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। अब इसको जब सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर थ्री एस में से टू पॉइंट फाइव एस अगर माइनस करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव एस बचेगा, किसके इक्वल आ जाएगा, फाइव को इधर लेकर जाएंगे तो ये कितना बचेगा टू पॉइंट फाइव। हाँ, two point five time the age of son है। अच्छा ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव आएगा ना, हाँ इसको मल्टीप्लाई सही कर लो, हाँ ये ऐड कर दिया है, ये आएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब ट्वेल्व पॉइंट फाइव में से अगर फाइव माइनस करेंगे तो ये कितना बचेगा, आ, ये आपका ट्वेल्व पॉइंट फाइव सेवन पॉइंट फाइव बचेगा ना, तो सन की एज कितनी आ जाएगी सेवन पॉइंट फाइव डिवाइड बाय आपका कितना जीरो पॉइंट फाइव, तो ये पॉइंट से पॉइंट कट गया, तो यहाँ पर कितना आ गया ये फिफ्टीन, ठीक है। तो यहाँ पर सन की एज आपकी फिफ्टीन ईयर आएगी, सी वाला ऑप्शन यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, सी वाला ऑप्शन। अगर इसमें प्रेजेंट एज या आफ्टर या बिफोर एज अगर पूछी जाती तो ये सन की जो एज आई है ये कौन सी प्रेजेंट एज है। अगर आफ्टर फाइव ईयर सन की एज पूछी जाती तो यहाँ पर आपका फिफ्टीन प्लस फाइव कर देते तो कितना आता ट्वेंटी। और फादर की एज थी, अगर फादर की एज अगर प्रेजेंट में पूछी जाती तो थ्री टाइम ऑप्शन थी, यानी कि कितनी आ जाती forty five year, three into fifteen forty five year. तो जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है उसके रेस्पेक्ट में हम लोग आंसर कर देते। तो एक तो ये तरीका है कि हम लोग इक्वेशन बना के इसको सॉल्व कर लें, ठीक है। अगर हमारे पास इक्वेशन बनाने का टाइम नहीं है तो हम दूसरा तरीका क्या यूज कर सकते हैं कि हम ऑप्शन में यहाँ पर ऑप्शन से हम चेक कर सकते हैं हिट एंड ट्रायल मेथड से इस क्वेश्चन को। जैसे आपका ये बोला गया है कि फादर की age three time of his son है, तो अगर आप इसको ऑप्शन से चेक करते हो तो यहाँ पर ये क्या है एटीन, एटीन, अगर एटीन अगर अभी प्रेजेंट में सन की एज है तो फादर की एज कितनी हो जाएगी थ्री टाइम, यानी कि फिफ्टी फोर, ठीक है। और फाइव ईयर के आफ्टर ये कितनी हो जाएगी ट्वेंटी थ्री, और वो कितनी हो जाएगी फिफ्टी नाइन। क्या वो टू पॉइंट फाइव टाइम्स होगी? नहीं होगी। तो हम फिर थर्ड वाले ऑप्शन को चेक करते हैं। अभी फिफ्टीन है तो थ्री टाइम आपका जो एज है वो किसकी एज है, फादर की, यानी कि कितनी हो जाएगी फोर्टी फाइव। फाइव ईयर के आफ्टर सन की एज कितनी हो जाएगी ट्वेंटी, और फादर की एज कितनी हो जाएगी फिफ्टी, यानी कि आपका ट्वेंटी और फिफ्टी में रेशियो देखोगे तो आपको कितना मिल जाएगा टू पॉइंट फाइव टाइम्स। तो इसमें आपका ऑप्शन से भी हम लोग चेक कर सकते हैं, वहां पर हमें ये सारे आपके तरीके फिर यूज नहीं करने पड़ेंगे, ये पूरी इक्वेशन नहीं बनानी पड़ेगी। समझ में आ रहा है ये? जैसे आपका इसमें हम वैल्यू पुट करके देख लेंगे, अगर मान लो सन की हमने प्रेजेंट एज कोई भी मान ली इस क्वेश्चन से, इसमें ये बोला गया प्रेजेंट में जो फादर की एज है वो थ्री टाइम ऑफ सन की एज, ठीक है। आफ्टर फाइव ईयर फादर की एज कितनी हो जाएगी एफ प्लस फाइव, सन की एज कितनी हो जाएगी एस प्लस फाइव, सन की एज हमने एस मान ली है, ठीक है। अब इसमें फादर की एज है वो सन की एज की कितनी हो जाएगी टू पॉइंट फाइव टाइम। इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर ये टू पॉइंट फाइव एस आएगा, ये आपका फादर की जगह क्या रख देंगे थ्री टाइम ऑफ सन की एज थ्री एस, और जब इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ पर एस की जो वैल्यू मिल जाएगी वो हमें कितनी मिल जाएगी फिफ्टीन। ये बात समझ में आ गई सभी के, तो इसको नोट कर लीजिए, फिर इसके आगे अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। सबसे पहले इसमें बात करेंगे इस फर्स्ट वाले क्वेश्चन की। यहाँ पर क्या गिवन है, thirty percent of a number is two hundred ten, यानी कि कोई एक नंबर है उसका थर्टी परसेंट क्या है आपका टू हंड्रेड टेन है। What is the twenty five percent of the same number, यानी कि जो नंबर है जिसको आप फाइंड आउट करेंगे उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको बताना था, ठीक है, twenty five percent of the same number. अब इस वाले क्वेश्चन में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले इसको इक्वेशन बना के सॉल्व करेंगे तो thirty percent of a number, thirty percent of a number, number हमने मान लिया क्या है वो ए है, ठीक है, किसके इक्वल है टू हंड्रेड टेन के। अब इसमें थर्टी अपॉन में हंड्रेड मल्टीप्लाई में कितना आ जाएगा ए, किसके इक्वल 210 के, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, थ्री से ये, ये आपका कट जाएगा कितना 70 टाइम, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी सेवेंटी इंटू टेन, कितना आ गई आपका 700, ठीक है। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई आपके 700 आ गई। दूसरी चीज यहां पर यह बोला गया है कि what is the 25% of the same number, अगर वही नंबर पता करना होता तो 700 आंसर इसका सही हो जाता, लेकिन आपको पता करना है क्या twenty five percent of that number. तो ए का 25% हमें पता करना है, तो 700 का 25% अगर हम फाइंड करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, आ, ये आपका कट गया, तो ये कितना 25 सेवन जा 175, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा सी ऑप्शन 175। तो इसमें सबसे पहले फर्स्ट वाले क्वेश्चन का जो आंसर है वो कितना आ जाएगा 175। ये सभी के समझ में आ गया, क्लियर है ये। इसके बाद हम लोग चलते हैं आपका सेकंड वाले क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर 30% इसमें फर्स्ट नंबर का सॉल्व किया था, इसके बाद हमने उस नंबर का क्या निकाल दिया, उस नंबर पहले फाइंड किया और फिर उसके बाद में उसका 25% फाइंड आउट कर लिया। इसके बाद अगर हम सेकंड वाले क्वेश्चन में बात करें तो यहाँ पर 18 स्टूडेंट का जो एवरेज है वो कितना है एज का, वो 22 ईयर है। तो 18 स्टूडेंट पहले आपके गिवन थे, 18 स्टूडेंट, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, 12 स्टूडेंट उनको और ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है। और टोटल कितने स्टूडेंट हो जाते हैं, 30 हो जाएंगे, 30, 18 ये और 12 ये। तो पहले 18 स्टूडेंट की जो एज का एवरेज था वो कितना था, 22 ईयर था, 22 ईयर, ठीक है। और जब इसमें 12 स्टूडेंट और ज्वाइन कर लेते हैं तो उनकी जो एवरेज एज है वो 2 ईयर से क्या कर जाती है, इंक्रीज कर जाती है। तो पहले 22 थी, अब कितनी हो जाएगी, 22 प्लस 2, यानी कि आपका 24 ईयर। ये बात सभी के समझ में आ रही है, ठीक है। अब जैसे टोटल 30 स्टूडेंट थे, 18 और 12, इन सब में अगर सबकी एज, इन सब में अगर सबकी एज 24 24 ईयर होगी तो सबका एवरेज 24 ईयर मिल जाएगा। लेकिन क्या हुआ कि आ, कुछ स्टूडेंट की एज में कुछ डेविएशन था, उस डेविएशन को हमें देखना है। जैसे अगर मान लो इस इन 18 स्टूडेंट की जो एवरेज एज है वो कितनी है, 22 ईयर, ये 24 से क्या है, कम है, कम है यानी कि माइनस का साइन, ठीक है। कितनी कम है आपका 18, टू ईयर कम है और 18 स्टूडेंट के रेस्पेक्ट में, तो यहां पर 18 इंटू माइनस का 2 कितना आ जाएगा, माइनस का 36 ईयर। ये बात समझ में आ रही है। तो यहां पर 18 स्टूडेंट की जो एज थी वो आपका 2 ईयर कम थी एवरेज से, जिसकी वजह से डेविएशन हमें मिला कितना, माइनस थर्टी सिक्स का। अब 12 स्टूडेंट जिनकी एवरेज एज 24 ईयर हो सकती थी, इनकी एज 24 ईयर हो सकती थी, लेकिन इस डेविएशन की वजह से वो 24 नहीं हो पाएगी। तो 20 इस डेविएशन को क्या करना पड़ेगा, हमें बैलेंस करना पड़ेगा। बैलेंस करने के लिए माइनस थर्टी सिक्स किस में चेंज हो जाएगा, प्लस के 36 में, और कितने स्टूडेंट के रेस्पेक्ट में, 12 स्टूडेंट के रेस्पेक्ट में।
डेविएशन जो 36 ईयर का था, ये आपका क्या था, ये सम का डेविएशन था, ये इसमें आपका 36 ईयर के सम का डेविएशन आया। अब उसको हमें 12 स्टूडेंट के एवरेज के रेस्पेक्ट में हमें देखना है कि कितना डेविएशन आएगा। तो माइनस का 36 अपने आप को क्या करेगा, बैलेंस करने की कोशिश करेगा। ये माइनस थर्टी सिक्स किसमें चेंज हो जाएगा, प्लस थर्टी सिक्स में, और कितने स्टूडेंट के रेस्पेक्ट में, 12 के रेस्पेक्ट में। तो डिवाइड बाई क्या कर दिया, 12, क्योंकि आपको एवरेज में फाइंड करना है इनका फाइनली। तो ये कितना आ जाएगा, 24 plus three equal to twenty seven year. तो इसका जो आंसर आएगा वो आपका बी ऑप्शन 27 ईयर सही हो जाएगा। ये सभी के समझ में आ गया क्वेश्चन, क्लियर है ये? तो सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, 27 ईयर। आगे इसके चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए यूनिट डिजिट के कॉन्सेप्ट को एक बार समझ लेते हैं अच्छे से। यूनिट डिजिट जब भी आपका कोई भी नंबर पावर और पावर की फॉर्म में गिवन होगा तो उसके रेस्पेक्ट में यूनिट डिजिट कैसे फाइंड करनी है, इसको लेकर आपके क्वेश्चन कभी कभार पूछ लिए जाते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यूनिट डिजिट की, अगर कोई भी नंबर जिसकी एंडिंग हो रही हो किससे, 0, 1, 5 और 6 से, कोई भी ऐसा नंबर जिसकी एंडिंग 0, 1, 5 और 6 से होती है, जैसे आपका 10 भी हो सकता है, अगर 0 से एंडिंग हो रही है 10 हो गया, 90 हो गया, 110 हो गया और 1110, ठीक है। तो इस तरह से आपके हो सकते हैं नंबर। इसके अलावा आपका कोई भी नंबर जो कि एंड, जिसकी एंडिंग 1 से या 5 से या 6 से भी होती है, जैसे आपका 116 ही ले लो या 581 ले लो, तो कोई भी नंबर जिसकी एंडिंग इन नंबर से होती है उनकी यूनिट डिजिट ये नंबर क्या होते हैं, खुद ही होते हैं, ठीक है। कितनी भी पावर इसमें इंक्रीज कर दी जाए, अगर कोई भी नंबर जिसकी एंडिंग 0 से होती है उसकी पावर हम कितनी भी लाखों हजारों में बढ़ा देंगे तब भी आपका उसमें यूनिट डिजिट क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो 0 के रेस्पेक्ट में यूनिट डिजिट 0 रहेगी, 1 के रेस्पेक्ट में 1, 5 के रेस्पेक्ट में 5 और 6 के रेस्पेक्ट में क्या रहेगी, 6 रहेगी। इसके बाद सेकंड कैटेगरी आती है उन नंबर्स की जो कि क्या है, परफेक्ट स्क्वायर हैं, जैसे 4 और 9, ठीक है। यहां पर 4 और 9 की अगर हम बात करते हैं तो 4 के रेस्पेक्ट में यूनिट डिजिट आपका या तो 4 हो सकती है या तो 6 हो सकती है। जब भी पावर इंक्रीज करेंगे तो या तो आपको 4 देखने को मिलेगा या तो 6 देखने को मिलेगा। यूनिट डिजिट 4 कब देखने को मिलती है, जब 4 की पावर क्या होगी, 4 की पावर होगी ऑड। 4 की पावर कोई भी ऑड नंबर हो, जैसे अगर हम ले लें 4 की पावर 431 तो आपका यूनिट डिजिट क्या आ जाएगी, 4 आ जाएगी। अगर हम ले लें 124 की पावर 124, यानी कि अगर हम 4 की पावर इवन लेते हैं तो यहां पर यूनिट डिजिट आपकी क्या आती है, 6 आती है। ये बात ध्यान रहेगी। तो यहां पर 4 की पावर अगर हम इवन कर देंगे तो यूनिट डिजिट आपकी वेरी कर जाएगी, 4 से क्या हो जाएगी, 6 हो जाएगी। ऐसे ही 9 का केस है। 9 के केस में अगर 9 की पावर ऑड है तो यूनिट डिजिट आपकी क्या रहेगी, नाइन रहेगी, और नाइन की पावर अगर इवन है तो यूनिट डिजिट आपकी क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। जैसे अगर नाइन की पावर 181 दे दिया, नाइन की पावर 181 यानी कि नाइन की पावर क्या है, ऑड, तो वहां पर यूनिट डिजिट क्या रहेगी, नाइन रहेगी। लेकिन अगर नाइन की, अगर जैसे 129 की पावर 128 दे दिया तो वहां पर नाइन की पावर इवन है तो यूनिट डिजिट क्या हो जाएगी, वन होगी उस केस में। तो ये बात समझ में आ गई। थर्ड कैटेगरी आती है रिमेनिंग numbers की, टू थ्री और सेवन एट। ये वो numbers हैं जिनकी यूनिट डिजिट आपका दो से ज्यादा होंगी, टू भी हो सकती है, फोर और एट और सिक्स। तो अगर कोई भी नंबर जिसकी एंडिंग टू से हो रही होगी तो वहां पर यूनिट डिजिट कभी जीरो नहीं आएगी, टू फोर और एट और सिक्स के रेस्पेक्ट में वो वेरी करती है। जैसे टू की पावर अगर वन है तो यूनिट डिजिट क्या आती है, टू, टू की पावर टू है तो टू की डिजिट क्या आती है, यूनिट डिजिट क्या आएगी, फोर, टू की पावर थ्री यूनिट डिजिट एट और टू की पावर फोर यूनिट डिजिट क्या आएगी, सिक्स। ऐसे ही फोर के बाद अगर टू की पावर फाइव करेंगे तो यूनिट डिजिट फिर दोबारा स्टार्ट हो जाएगी कहां से, टू से। टू की पावर सिक्स करेंगे तो यूनिट डिजिट क्या आएगी, फोर, टू की पावर सेवन तो यूनिट डिजिट क्या आएगी, एट, और टू की पावर एट करेंगे तो यूनिट डिजिट दोबारा से क्या आ जाएगी, सिक्स आ जाएगी। मतलब फोर फोर के मल्टीपल में यूनिट डिजिट क्या करेगी आपकी, वेरी करेगी। इसी के साथ में आपका थ्री के रेस्पेक्ट में यूनिट डिजिट थ्री नाइन सेवन और वन के रेस्पेक्ट में हमें मिलती है, और ये भी आगे आपका इसी तरह से इसी वे में आपका क्या करती है, रिपीट करती है। इसके बाद सेवन के रेस्पेक्ट में यूनिट डिजिट सेवन नाइन थ्री और वन हमें मिलेगी, और एट के रेस्पेक्ट में यूनिट डिजिट एट फोर टू और सिक्स, ये हमें आपका यूनिट डिजिट मिलती है। अब इसी पर बेस्ड है आपके ऊपर के ये दोनों क्वेश्चन। सबसे पहले वाले क्वेश्चन में क्या गिवन था, 35 की पावर 35, आपको क्या बताना था, यूनिट डिजिट। यहां पर अगर हम देखेंगे तो जो आपका नंबर है यूनिट डिजिट में कौन सा है, 5। तो यहाँ 5 की पावर अगर हम 35 करते हैं, 5 की पावर 35, तो 5 की पावर कुछ भी कर दी जाए यूनिट डिजिट में आपको हमेशा क्या मिलता है, 5 ही मिलेगा। ठीक है, तो इसमें फर्स्ट वाले क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, सी ऑप्शन 5। अब इसके बाद सेकंड वाले क्वेश्चन में अगर पूछा जाता है कि 4 की पावर अगर 4 कर दी गई है तो यहां पर यूनिट डिजिट क्या आएगी, तो यहां पर 4 की पावर वन ट्वेंटी फोर, 4 की पावर 124, तो 4 के रेस्पेक्ट में आपको ऑड और इवन देखना है। अगर 4 की पावर इवन है तो यूनिट डिजिट में आपको क्या मिलता है हमेशा, 6। तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, 6 आ जाएगा। ये बात सबके समझ में आ गई। अब इन दोनों क्वेश्चन को अगर हम मिला देते हैं और आपसे अगर ये पूछा जाता है कि थर्टी फाइव की पावर थर्टी फाइव मल्टीप्लाई बाय, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय वन ट्वेंटी फोर की पावर 124। अब अगर आपसे पूछा जाए कि यूनिट डिजिट क्या होगी तो इनके रेस्पेक्ट में अलग अलग यूनिट डिजिट निकाल लेंगे और उनका क्या कर देंगे आपस में मल्टीप्लाई। अगर एडिशन की बात करता तो एडिशन कर देते, ठीक है। तो यहां पर जो भी ऑपरेशन बोलेगा उस ऑपरेशन के रेस्पेक्ट में इसको हम परफॉर्म कर लेंगे। फाइव के रेस्पेक्ट में जो यूनिट डिजिट क्या थी, ये फाइव थी।
फाइव और यहाँ मल्टीप्लाई आपका फोर के रेस्पेक्ट में ये क्या थी? सिक्स, तो सिक्स फाइव जा कितना आ जाएगा? थर्टी, तो यूनिट डिजिट क्या आ जाएगी आपकी यहाँ पर? जीरो। तो अगर ऐसे कई सारे नंबर मल्टीप्लाई की फॉर्म में दे दिए जाएं तो यूनिट डिजिट आप आराम से पता कर पाएंगे। क्लियर है ये कॉन्सेप्ट यूनिट डिजिट का? तो यूनिट डिजिट को लेकर क्वेश्चन इस तरीके से आपके पूछे जाते हैं। अगर एडिशन होता तो यहाँ पर, अ, फाइव और सिक्स का सम कर देते, कितना आता? इलेवन, तब यूनिट डिजिट क्या आ जाती? वन। क्लियर है ये? समझ में आ गया? लिख लो इसको, फिर इसके आगे हम अगले कॉन्सेप्ट की तरफ चलते हैं। सबसे पहले इसमें फर्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें ये गिवन है कि एक ऑफर चल रहा है जिसमें buy four get one free है, ठीक है। यानी कि अगर आप, अ, बाय करते हैं कितने, अ, फोर आर्टिकल, तो आपको फ्री में मिल जाता है कितना? वन, ठीक है। तो आप जब घर आएंगे तो आपके साथ में कितने आर्टिकल होंगे? टोटल फाइव, ठीक है। अगर आप चार खरीदते हैं तो आपको उसमें एक फ्री मिलता है। तो यहां पर अगर आप टोटल की बात करते हैं तो यहां पर, अ, टोटल आर्टिकल कितने आएंगे? फाइव। टोटल कितने आएंगे? फाइव। आपको क्या निकालना है यहां पर? डिस्काउंट परसेंटेज, ठीक है। यहां पर क्या फाइंड करना है? Discount percentage. डिस्काउंट की बात करेंगे तो डिस्काउंट कितने का मिल रहा है आपका? वन आर्टिकल का, कितने के रेस्पेक्ट में? टोटल के रेस्पेक्ट में, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा? ट्वेंटी परसेंट। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर है वो ए ऑप्शन ट्वेंटी परसेंट सही हो जाएगा। अ, इसमें अगर मान लो बाई, अ, बाई फाइव या टू, अ, टू फ्री करके भी गिवन होता, या फिर आपका कोई भी अगर आपका नंबर गिवन होते तो उसके रेस्पेक्ट में एज इट इज आप फाइंड कर लेते डिस्काउंट परसेंटेज। ये सभी के समझ में आ गया? कितने लोगों का ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन सही था? फर्स्ट वाला क्वेश्चन, ठीक है। Buy four get one free, यहां पर टोटल आपके जो आर्टिकल थे आप जब घर पर पहुंचे आपके पास कितने रहेंगे? फाइव। तो अगर हम बात करते हैं डिस्काउंट की तो डिस्काउंट मिला कितने का? एक आर्टिकल का, और कितने के रेस्पेक्ट में? टोटल के रेस्पेक्ट में। तो डिवाइड बाय फाइव कर दिया, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो कितना आ गया? ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिला। ये सभी को समझ में आ गया। आगे इसके सेकंड वाले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहां पर ये एवरेज को लेकर क्वेश्चन गिवन है। क्या क्वेश्चन है इसमें? मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे का एवरेज टेम्परेचर, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे का एवरेज टेम्परेचर कितना है आपका? अ, फोर्टी डिग्री सेल्सियस। तो मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे के टेम्परेचर का जो सम आएगा वो कितना आएगा? Forty into three, one twenty degree Celsius. Direct लिख दिया, कोई दिक्कत तो नहीं है। सम किसके इक्वल होता है? एवरेज मल्टीप्लाई बाय एन, यानी कि आपका नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन के। तो यहां पर क्या किया, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे के टेम्परेचर का जो सम था फोर्टी में आपका मल्टीप्लाई कर दिया थ्री से। थ्री से मल्टीप्लाई क्यों किया? क्योंकि नंबर ऑफ डे आपके कितने हैं? थ्री, ठीक है। इसके बाद सेकंड नंबर पर if average temperature of Tuesday, Wednesday and Thursday, तो यहां पर ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे, इसका जो एवरेज टेम्परेचर है वो कितना है? 41 डिग्री सेल्सियस। तो सम की बात करेंगे तो सम कितना आ जाएगा यहाँ पर? 123 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अब इसमें इस क्वेश्चन को देख लो, इन दोनों इन दोनों इक्वेशन को जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो यहाँ पर ये आपका माइनस में जाएगा, ये माइनस में, ये माइनस में, ठीक है, इसमें से इसको हमें माइनस करना है दोनों को, तो यहाँ पर क्या बचेगा? मंडे का टेम्परेचर माइनस, ये तो आपके कट जाएंगे यहाँ से, थर्सडे का टेम्परेचर 120 में से 123 माइनस करेंगे तो यहाँ पर माइनस का 3 डिग्री सेल्सियस बचेगा। मंडे के टेम्परेचर की बात करें तो यहाँ पर थर्सडे का टेम्परेचर आपको कितना गिवन है? 42 डिग्री सेल्सियस। तो आपको मंडे का टेम्परेचर बताना था। ये इधर जाकर आपका कितना, आ, हाँ 42 माइनस का 3, तो ये कितना आ जाएगा आपका 39 डिग्री सेल्सियस। तो इसका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा? D option 39 degree Celsius. तो इस तरह के जब भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आपको इक्वेशन बना के करना है। इक्वेशन के रेस्पेक्ट में आपने क्या फाइंड किया? सम। दूसरी इक्वेशन के रेस्पेक्ट में सम फाइंड किया, दोनों को माइनस कर लिया, तो मंडे और थर्सडे टेम्परेचर का डिफरेंस कितना मिला? माइनस का 3 डिग्री सेल्सियस। तो इसमें मंडे का टेम्परेचर पता करना है तो थर्सडे को इधर लेकर गए, तो यहाँ पर आ, ये कितना आया था? 42, तो 42 में से 3 माइनस कर देंगे, कितना आ जाएगा? 39 डिग्री सेल्सियस। तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा? डी वाला। तो इसको लिख लीजिए, फिर इसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलेंगे।